Welcome friends, आज हम लोग जानेंगे New Born Child Name Registration, यानी कि जब कोई बच्चा पैदा होता है हॉस्पिटल में उसका नाम किस तरह से रजिस्ट्रेशन किया जाता है। तो चलिए जानते हैं किस तरह से New Born Child Name Registration किया जाता है। इसके लिए गूगल का सर्च बार में आपको टाइप करना है यू तथ्या, Y U T A T H Y A dot W B dot G O V dot in. Type करके सर्च करते ही आपके स्क्रीन पर जन्म मृत्यु तथ्या गवर्नमेंट ऑफ West Bengal, इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। लिंक पर क्लिक करते ही ये आपको department of health and family welfare government of West Bengal का ऑफिशियल साइट पर लेके चला जाता है। राइट साइड में देख सकते हैं मेनू बार दिया हुआ है, तीन डैश दिया हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह के आपके स्क्रीन पर आ जाता है। यहाँ से देखिए जो थर्ड नंबर जो ऑप्शन है सिटीजन सर्विसेज, सिटीजन सर्विस पर क्लिक करना है। सिटीजन सर्विसेज पर क्लिक करने के बाद देखिए फिर से एक ऑप्शन आ जाता है बर्थ, आपको बर्थ पर क्लिक करना है। बर्थ पर क्लिक करते हैं इस तरह का आपके स्क्रीन पर आ जाता है। यहाँ देखिए आपको एक ऑप्शन मिलता है child name registration. Child name registration पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह का आपके स्क्रीन पर आ जाएगा इंटर एक्नॉलेजमेंट नंबर। अब क्वेश्चन है एक्नॉलेजमेंट नंबर कहाँ से आएगा। बर्थ, जब भी कोई बच्चा का हॉस्पिटल में बर्थ होता है, प्राइवेट हॉस्पिटल में बर्थ होता है, तो आपका मोबाइल नंबर को उन लोग रजिस्टर कर लेते हैं। उस मोबाइल नंबर पर आपको एक एक्नॉलेजमेंट नंबर भेजा जाता है कि आपके बच्चे का रजिस्ट्रेशन कर दिया गया है, अब आप अपने बच्चे का नाम को रजिस्टर कर लीजिए अपने मोबाइल से। तो वहाँ पर एक लिंक भी रहता है, उस लिंक पर क्लिक कीजिएगा तो डायरेक्ट यहाँ पर इंटर एक्नॉलेजमेंट पर आ जाता है, या आपके पास इस तरह का प्रोसेस फॉलो करके आप यहाँ पर आना है। उसके बाद एक्नॉलेजमेंट नंबर आपको डालना है। जो एक्नॉलेजमेंट नंबर दिया है वो एक्नॉलेजमेंट नंबर डालने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करते ही आपके पास एक ओटीपी आएगा रजिस्टर्ड मोबाइल पर, उस ओटीपी को यहाँ पर सबमिट करना है। ओटीपी सबमिट करते हैं इस तरह का दिखाया, देखिए OTP has been send to the registered mobile. आपने अपना रजिस्टर्ड मोबाइल से ओटीपी सेंड कर दी। उसके बाद देखिएगा acknowledgement number, date of birth, कब आपका बच्चे का जन्म हुआ, जेंडर क्या है, मदर्स नेम, ये सारे डिटेल्स आपका आ जाएगा। अब आपको करना क्या है, आपके बच्चे का नाम, जो बच्चे का नाम आप सोच के रखे हैं कि इस बच्चे का नाम क्या रखना है, उस नाम आपको यहाँ पर फर्स्ट नेम, अगर मिडिल नेम उसका है तो मिडिल नेम और लास्ट नेम डालकर आपको सबमिट पर क्लिक करना है। बच्चे का सोचा हुआ नाम आप यहाँ पर डाल दिए, डालने के बाद सबमिट करते ही इस तरह का आपके स्क्रीन पर आ जाएगा। देखिएगा ऊपर में दिखाएगा कि डाटा सेव्ड सक्सेसफुली, यानी कि आपका जो बच्चे का नाम है वो आपका रजिस्टर्ड हो गया है, सेव हो गया है। अब कुछ दिन बाद आप चेक कर सकते हैं स्टेटस क्या है, स्टेटस किस तरह से चेक किया जाता है, किस तरह से किस तरह से Birth Certificate डाउनलोड किया जाता है, इसके लिए इस पर मेरा वीडियो बना हुआ है, आप मेरे प्ले लिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं और आप अपने बच्चे का Birth Certificate भी ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video.